Hello guys, welcome back to my YouTube channel MDZ allround. तो दोस्तों कॉमन एप्टीट्यूड के लिए मैं कुछ बुक्स लेकर आया हूँ CUET 2022 के लिए। ये बुक्स काफ़ी हेल्पफुल होगी आपको कॉमन एप्टीट्यूड CUET 2022 के लिए। ये सिर्फ CUET 2022 के लिए बुक्स नहीं है, ये अदर कंपटीशन एग्जामिनेशन के लिए भी बुक है। आप जिस भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं उसमें कॉमन एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उनके लिए भी काफ़ी बुक्स हेल्पफुल होगी। तो वीडियो को लास्ट तक वॉच करें एंड वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन करें। और दूसरी बात यह है, MDZ allround की तरफ से हैप्पी न्यू ईयर 2022। तो वीडियो का स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों जैसे आपको पता है कि 2022 के अंदर में CUCET एग्जाम नहीं हो पाएगी। तो 2022 के अंदर में कौन सी एग्जाम होगी? तो CUET एग्जाम होगी। क्यों होगी? 2022 के अंदर CUET एग्जाम UGC की तरफ से एक आर्टिकल आया था कि वो क्यों होगी, वो आप आर्टिकल से देख सकते हैं। इसका रीजन ये है, 2021 में CUCET एग्जाम हुई थी क्योंकि उसमें पार्टिसिपेट 12 यूनिवर्सिटी की थी। CUCET का मतलब होता है central university common entrance test, क्योंकि 12 यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट किया था तो कॉमन यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट किया, जिसके बाद CUCET हुआ था। बट 2022 में वो 12 यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट ना हो करके कितनी यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट होंगे? 41 से 45 यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट होंगे, जिसमें इंडिया के टॉप टॉप यूनिवर्सिटी भी इनके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। इसके वजह से CUET नाम दिया गया, मतलब सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, क्योंकि वो कॉमन नहीं रहा। 41 और 45 जैसे यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करें, जैसे like Jamia Millia Islamia, Delhi university, Banaras Hindu university, Aligarh Muslim university, इसे जो टॉप इंडिया के जो टॉप टॉप यूनिवर्सिटी, जैसे कि इंडिया के अंदर इस यूनिवर्सिटी के अंदर शानो और शौकत है, यहाँ से काफी अच्छे अच्छे लोग पढ़ करके निकल कर कामयाबी हासिल किए हैं। हाँ, तो ये सभी यूनिवर्सिटी CUET के अंदर पार्टिसिपेट करेगी 2022 में। हाँ, अभी रिसेंटली कोई न्यूज आई थी DUET की तरफ से, जिसमें बताया गया, साफ मेंशन करा था उस नोटिस के अंदर, अगर कोरोना की वजह से CUET 2022 में टाइम पे एग्जाम नहीं लेगी तो दिल्ली यूनिवर्सिटी खुद का अपना DUET एग्जाम लेगी, मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी एंट्रेंस, मतलब खुद का एंट्रेंस वो ले लेगी। हाँ, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने खुद ने अपना नोटिस दे रखा है, जैसा कि आप देख सकते हैं इस आर्टिकल को। और हाँ, CUET 2022 ये आपको 13 लैंग्वेज में इसकी एग्जाम ली जाएगी।
तो दोस्तों मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ CUET 2022 की पार्ट ए का कॉमन एप्टीट्यूड की टॉपिक्स के बारे में, कौन सी कॉमन एप्टीट्यूड में टॉपिक्स आते हैं मैं उसके बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट रीडिंग कॉम्प्रहेंशन, जो 15 मार्क्स के आने वाले हैं reading comprehension, and second English grammar जो 10 मार्क्स के आने वाले हैं, एंड थर्ड हम बात करें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो 10 मार्क्स के आने वाले हैं, एंड फोर्थ लॉजिकल रीजनिंग जो 10 मार्क्स के आने वाले हैं, and five ICT current affair and general awareness 5 number के आने वाले हैं। आईसीटी मतलब इंफॉर्मेशन कंप्यूटर टेक्नोलॉजी। तो हम आपको कंटिन्यूअस आपको हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि कौन सी बुक किस टॉपिक के लिए आपको अच्छा होगा, तो मैं उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड में, तो न्यू स्लाइड के अंदर मैं आ गया हूँ। फर्स्ट में आपको रीडिंग कॉम्प्रहेंशन की जो फर्स्ट बुक है वो इंग्लिश रीडिंग कॉम्प्रहेंशन की आर के गुप्ता की काफ़ी अच्छी
एंड काफ़ी बेस्ट बुक है, ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने खुद इसको रीड किया हूँ, आर के गुप्ता के इंग्लिश रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। आप इसको रीड कीजिएगा तो CUET 2022 के लिए नहीं, काफ़ी अदर कंपटीशन कॉमन एप्टीट्यूड के लिए भी आपका अच्छा रैंक बूस्ट हो सकता है। तो ये काफ़ी अच्छी बुक्स है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए।
एंड
सेकंड बुक जो है इंग्लिश ग्रामर के लिए, वो कौन सी बुक है आपके लिए, अरिहंत का है, ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश, ये एस पी बख्शी साहब का है। ये काफ़ी अच्छी बुक्स है, ये काफ़ी आपकी हेल्पफुल करेगी इस बुक्स के लिए, इंग्लिश ग्रामर के लिए, जो काफ़ी इंग्लिश ग्रामर पूछे जाते हैं कॉमन एप्टीट्यूड में। और ये बुक जो है आपको ऑनलाइन भी मिल सकती है, शॉप्स में भी मिल सकती है, बहुत ईजी वे में आपको कम प्राइस में परचेज कर सकते हैं। और थर्ड आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की जो बुक्स है ये काफ़ी अच्छी बुक्स है, एस चांद का है, काफ़ी बेहतरीन बुक है, आर एस अग्रवाल का रिटर्न लिखा हुआ है, ये काफ़ी अच्छी बुक्स है, ये भी काफ़ी आपको हेल्पफुल करेगी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए। और फोर्थ नंबर है लॉजिकल रीजनिंग, जो 10 नंबर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, a modern approach logical reasoning, S Chand का, ये भी आर एस अग्रवाल का है, परचेज कर लीजिए, काफ़ी अच्छी बुक्स है आपके लिए। एंड लास्ट आपको है fifth number ICT current affair and general awareness के लिए जो बुक्स है ये काफ़ी अच्छी बुक्स है, लूसेंट के लिए, आईसीटी के लिए काफ़ी अच्छा ये बुक्स है, और जनरल अवेयरनेस के लिए एडवांस में पढ़ने के लिए ये आपको बहुत अच्छी बुक है। ये एस चांद का है, ये एस चांद का बुक है, ये भी आर एस अग्रवाल का है, ये काफ़ी अच्छी है एडवांस के लिए। तो ये दोनों मिक्स करके पढ़िएगा। दुनिया की जितने भी कंपटीशन एग्जाम है ना जिसमें कॉमन एप्टीट्यूड क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आप वैसे ही क्रैक कर सकते हैं। ज़्यादा बुक पढ़ने की जरूरत नहीं, जो बुक मैंने बताया उस बुक को अच्छे से रीड कीजिए। CUET 2022 के लिए नहीं, और भी अदर SSC Bank Railway जैसे एग्जामिनेशन को भी आप क्रैक कर सकते हैं। तो मेरा यही Books collection का था, मैंने जो भी बुक्स रिकमेंड किया काफ़ी अच्छी बुक्स है कॉमन एप्टीट्यूड के लिए। मैंने खुद इस पर फोकस किया हूँ, खुद मैंने इस पर एक्सपीरियंस किया हूँ, खुद मैंने पढ़ा हूँ, काफ़ी हेल्पफुल मिली, मैं आपके लिए मैं रिकमेंड कर दिया। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.